Dear students, how are you all? I hope you will be very fine at your home. Dear students, first of all, I Acharya Kuldeep Saxena welcome you in this online video that is being organized by DPSVMIC BILARI. प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो में हम आपके Mathematics बुक्स में Chapter-5 Understanding Elementary Shapes में Exercise-5.2 को सॉल्व करना सीखेंगे। प्यारे बच्चों, इस एक्सरसाइज में जो सम्स दिए हुए हैं वो आपके क्लॉक बेस्ड हैं, यानी कि आपको इन्हें समझने के लिए एक क्लॉक की हेल्प लेनी होगी और इसीलिए मैंने यहाँ आप, आपके लिए एक क्लॉक आपको दे रखी है, आपके सामने है। इस क्लॉक की हेल्प से हम जो क्वेश्चन, एक्सरसाइज के क्वेश्चंस हैं उन्हें सॉल्व करेंगे और उन्हें सॉल्व करना सीखेंगे। तो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। प्यारे बच्चों, ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन रीड करते हैं। देखिए, what fraction of a clockwise revolution does the hour hand of a clock turn through when it goes from. इसका मीनिंग समझेंगे। क्वेश्चन है हमारा what fraction of a clockwise. तो आपको फ्रैक्शंस के बारे में जानकारी होगी। फ्रैक्शंस क्या होते हैं हमारे? फ्रैक्शंस पार्ट ऑफ होल कहलाता है। कोई भी चीज़ है जो हमारी कंप्लीट है, पूरी है, और उसका कोई हम एक पार्ट लेते हैं तो हम उसे क्या कह सकते हैं, उसे हम फ्रैक्शन में शो करते हैं। सबसे पहले फ्रैक्शन में समझाना चाहूँगा आपके लिए बेटा, जैसे कि यहाँ देखिएगा, आप यहाँ एक सर्किल देख रहे हैं, कंप्लीट सर्किल है ये। Okay, what is this? This is a complete circle, ठीक। और इस कंप्लीट सर्किल में आपको यहाँ टू लाइंस ड्रॉ दिखाई देती हैं, ठीक है। ये लाइंस क्या करती हैं, these lines divide this circle. ये लाइंस जो हैं ये सर्किल को डिवाइड कर देती हैं। Okay, and we see four parts here. हमें कितने पार्ट्स यहाँ मिलते हैं? फोर पार्ट्स। कैसे देखिएगा, आपका ये वन पार्ट आपका यहाँ बन जाता है, फर्स्ट पार्ट। अगर हम देखते हैं तो ये हमारा फर्स्ट पार्ट बन जाता है, और इस पार्ट को हम देखते हैं, इस कंप्लीट होल वाला जो सर्किल है हमारा, उसके कितने पार्ट बन रहे हैं बेटा? फोर, वन टू थ्री फोर, और इक्वल हैं, इक्वल पार्ट्स हैं ये। और इसमें एक ये जो हमारा फर्स्ट पार्ट है इसको हम बोलेंगे वन अपॉन फोर, ठीक। अब आप सोचिए कि एक सर्किल में हम कितने वन अपॉन फोर पार्ट्स बना सकते हैं बेटा। देखिएगा, एक यहाँ बन जाता है, एक यहाँ वन अपॉन फोर हो जाएगा, ये नीचे का जो हमारा पार्ट है, तो हमारा सेकंड हो गया, और हमारा थर्ड पार्ट ये कहलाएगा ठीक, तो वन अपॉन फोर इसको भी कह सकते हैं और वन अपॉन फोर इसको भी कह सकते हैं। इस तरह हम देखते हैं कि हमारे four one upon four parts बन जाते हैं। ओके, अब हम वन अपॉन टू की बात करते हैं बेटे, तो अगर आप इस कंप्लीट सर्किल को हाफ कर देते हैं, हाफ इधर, आधा इधर कर देते हैं और आधा इधर कर देते हैं, हाफ में डिवाइड कर देते हैं, तो ये पार्ट हमारा शो कैसे क्या होता है, इसे हम वन अपॉन टू कहते हैं बेटा। क्या कहते हैं? यानी कि इस कंप्लीट पार्ट को हम क्या बोलेंगे, वन अपॉन टू। इसको आप ध्यान रखेंगे। ठीक, ऐसे ही हम एक पार्ट और इसमें ऐड कर देते हैं। मान लो हमने इसको भी ऐड कर दिया इसके साथ, अब ये हमारा जो शेडेड पार्ट है वो टोटल कितना हो जाएगा, थ्री अपॉन फोर। तो इस तरह से हमारे बेटे, और उसके बाद अगर हम यहाँ पर देखते हैं लास्ट पार्ट भी ऐड कर देते हैं तो फिर से कंप्लीट वन हमारा बन जाता है। इस तरह से हमने कितने पार्ट्स किए बेटा, फोर। लेकिन आपको ध्यान ये रखना है कि अगर हमारा वन अपॉन फोर क्वार्टर कहलाता है, वन अपॉन टू हाफ कहलाता है और थ्री अपॉन फोर हमारा ये मोर देन हाफ पार्ट होता है, इसीलिए हम इसे थ्री अपॉन फोर कहते हैं। यहाँ मैंने कुछ शॉर्टकट्स भी आपको दे रखे हैं, ये हम इस क्लॉक में समझेंगे। अब हम क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन हमारा है बेटा कि हम कौन सा फ्रैक्शन शो करते हैं ऑफ ए क्लॉकवाइज रिवॉल्यूशन पर। रिवॉल्यूशन का मतलब एक चक्कर पूरा लगाती हैं। आप जानते हैं कि हमारी क्लॉक में दो हैंड्स होते हैं। हैंड्स का मतलब हम नीडल्स भी कह सकते हैं, सुई भी कह सकते हैं। तो हमें दो सुइयां दिखाई देती हैं या नीडल्स दिखती हैं, जिससे हम देखते हैं कि जो हमारी बिग हैंड होता है वो मिनट के लिए होता है और जो हमारा शॉर्ट हैंड या स्मॉल हैंड होता है वो किसके लिए होता है बेटा, आवर हैंड शो करता है। वो, वो हमें आवर काउंट करते हैं हम उसमें। तो जैसा कि ये आवर हैंड है हमारा, आवर हैंड हमारा थ्री से नाइन के लिए चलता है, यानी कि हमारा जो आवर हैंड है हम इसे ड्रॉ कर सकते हैं। मान लीजिए ये आवर हैंड हमारा थ्री पर है और थ्री से ये क्लॉकवाइज चलता है, इस डायरेक्शन को हम क्लॉकवाइज बोलेंगे। यदि हमारी ये नीडल, नीडल इस डायरेक्शन में चलती है, मूव करती है, तो इसे क्लॉकवाइज कहेंगे। और ये थ्री से स्टार्ट करती है और थ्री से कहाँ तक आती है बेटा, नाइन पर आती है। तो आप देखेंगे कि हम कितने नंबर्स मूव करते हैं, नीडल कितने नंबर्स मूव करती है, देखिएगा one two three four five six. तो हमारे पॉइंट्स कितने हो जाते हैं, सिक्स पॉइंट्स हो जाते हैं। सिक्स नंबर्स हमें मूव करना है बेटे। इसीलिए मैंने यहाँ कुछ शॉर्टकट्स दे रखे हैं जिसको आप समझकर आसानी से पार्ट को निकाल सकते हैं। तो आप देखिए बेटा यहाँ पर वन में हमारा थ्री नंबर्स अगर हम मूव करते हैं, ठीक है, थ्री नंबर्स हम इस क्लॉक में मूव करेंगे तो हमारा क्या होगा, one upon four part form हो जाएगा। ठीक, ऐसे ही हम सेकंड देखेंगे, यदि हम सिक्स नंबर्स मूव करते हैं तो हमारा वन अपॉन टू पार्ट बन जाएगा। ठीक, नाइन नंबर्स अगर हम मूव करते हैं, इस कहीं से भी हम हैं वन से स्टार्ट करें और नाइन नंबर्स आगे के ले लें तो हमारा three upon four part form हो जाएगा, बन जाएगा। तो इसी तरह से हम देखेंगे कि सिक्स टू नाइन हमारे कितने नंबर्स होते हैं बेटा, देखिएगा सिक्स थ्री से नाइन, तो थ्री हमारा यहाँ है, आगे नाइन नाइन तक हमें जाना है तो one two three four five six, okay. तो सिक्स नंबर्स के लिए हमारा कितना पार्ट बन गया, वन अपॉन टू पार्ट, इसे हाफ कहेंगे हम। ठीक, तो हम यहाँ क्या लिख सकते हैं, this is one upon two part of a revolution. पूरा रिवॉल्यूशन का मतलब बेटा पूरा चक्कर, एक पूरे चक्कर का वन अपॉइंट टू पार्ट बन जाता है, हाफ बन जाता है। आगे देखिए सेकंड पार्ट है आपका फोर टू सेवन। अब फोर से हम स्टार्ट करेंगे, मान लीजिए हम फोर पर हैं, यहाँ से ना होकर हम, हमारा आवर हैंड कहाँ पर है, फोर पर है, और फोर पर है तो हम इसे सेवन तक काउंट करेंगे बेटे, तो वन टू थ्री, हम कितने नंबर्स मूव करते हैं, थ्री पॉइंट्स या थ्री नंबर्स, तो आप थ्री नंबर्स के लिए आपका क्या पार्ट बनेगा, वन अपॉइंट फोर पार्ट। इसको आप आसानी से यहाँ लिख सकते हैं कि ये कितना पार्ट बन जाएगा हमारा, one upon four part of a revolution. ठीक, नेक्स्ट आपका है सेवन टू टेन, तो सेवन से काउंट कर लीजिए, सेवन हमारा यहाँ है। अब आवर हैंड हम यहाँ ना लिखकर यहाँ बना देते हैं, मान लीजिए सेवन से स्टार्ट करेंगे तो हम सेवन से टेन पे जाएंगे, एट नाइन टेन, हमारे कितने पॉइंट्स हो गए, थ्री पॉइंट्स हो गए, तो हम थ्री पॉइंट्स पर फिर आ जाते हैं, तो हमारा कौन सा पार्ट बनेगा, वन अपॉइंट फोर पार्ट। तो आप यहाँ लिख देंगे one upon four part of a revolution. Okay, आगे देखिए ट्वेल्व टू नाइन है बेटे, आप ट्वेल्व से स्टार्ट करेंगे, स्टार्टिंग जो नंबर है हमारा वो हमारा बेटा ट्वेल्व है। आवर हैंड कहाँ पर है हमारा, ट्वेल्व और नाइन पर आएंगे तो हमारे कितने नाइन हो गए स्टेप्स हो गए यहाँ तक, कितने पॉइंट्स हो गए, नाइन नंबर्स हो गए। तो नाइन नंबर्स के लिए हमारा कितना पार्ट बन जाएगा, थ्री अपॉन फोर पार्ट। तो हम उसको यहाँ लिखेंगे easily three upon four part of a revolution.
नेक्स्ट है वन टू टेन। अब वन से स्टार्ट करेंगे, ट्वेल्व पे ना होकर कहाँ पर है ये आवर हैंड हमारा बेटे, वन पर है। और वन से हम कहाँ स्टार्ट करेंगे, वन से टेन तक देखेंगे तो one two three four five six seven eight nine बन जाएगा। फिर नाइन नंबर्स आ गए तो नाइन नंबर्स के लिए आपको क्या पार्ट रखना है, three upon four part. Six to three है, अब सिक्स से स्टार्ट करेंगे बेटे, आवर हैंड हम कहाँ बना लेंगे, सिक्स पर बनाएंगे। तो मान लीजिए आवर हैंड हमारा यहाँ सिक्स पर है और हम नाइन तक आएंगे तो थ्री पॉइंट्स बन जाएंगे, seven eight nine three, three number से थ्री पॉइंट्स, तो थ्री पॉइंट्स के लिए आपका पार्ट कितना बनेगा, वन अपॉन फोर। तो आप लिख सकते हैं यहाँ पर, हम देखेंगे बेटा यहाँ पर सिक्स टू थ्री है, क्या है हमारा सिक्स से थ्री, तो हम देखो सिक्स यहाँ पर है बेटे, और क्लॉकवाइज चलेंगे तो इस डायरेक्शन में चलेंगे इसी तरह से, और थ्री पर यहाँ आएंगे तो आप यहाँ से काउंट करेंगे बेटा one two three four five six seven eight nine numbers आपको मूव करना है, नाइन नंबर्स आगे चलना है। तो आपके नाइन नंबर्स के लिए हमारा क्या पार्ट बन रहा है बेटे, थ्री अपॉन फोर पार्ट। तो आप इसको यहाँ लिख देंगे, या वन अपॉन फोर ना लिखकर हम क्या लिखेंगे बेटे, three upon four part of a revolution. तो आपने देखा होगा कितना आसान है ना, क्लॉक की हेल्प से जो नंबर्स हैं उसको हम मूव करते हैं तो हम कितना पार्ट चल रहे हैं उसको हम इजीली अंडरस्टैंड या उसे समझ सकते हैं। तो मैं आशा करूंगा कि आपने इतना समझा होगा। बच्चों अब हम देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, जिसे हम क्वेश्चन टू भी कह सकते हैं। क्वेश्चन टू में आपको देख क्या है, where will the hand of clock stop if it, जो हैंड है क्लॉक का, आवर हैंड, वो कहाँ स्टॉप होगा, कहाँ जाकर रुकेगा यदि ये हैंड स्टार्ट्स एट ट्वेल्व, ट्वेल्व से स्टार्ट करता है तो हमारा जो आवर हैंड है वो कहाँ पर है, आवर हैंड हमारा ट्वेल्व पर है, ओके। और makes one upon two part of revolution, वो one upon two part move करता है रिवॉल्यूशन का, एक चक्कर का। रिवॉल्यूशन कहते हैं कंप्लीट सर्किल या कंप्लीट हमारा वन रोटेशन, ओके। तो यहाँ पर जब ये वन अपॉइंट टू पार्ट चलेगा तो आप देखिएगा वन अपॉइंट टू पार्ट ये है, वन अपॉइंट टू पार्ट में हमें कितने नंबर्स काउंट करने हैं बेटे, सिक्स नंबर्स, ओके। तो आप ट्वेल्व को छोड़कर वन से सिक्स नंबर आगे के काउंट कर लेंगे तो one two three four five six, तो ये आवर हैंड हमारा कहाँ आ जाएगा, यहाँ से ये हमारा आवर हैंड सिक्स पर आ जाएगा, ठीक। तो आपका जो आंसर होगा वो क्या बन जाएगा बेटा, क्या it will stop कहाँ पर रुकेगा बेटे? At six. ओके, नेक्स्ट पार्ट देखेंगे। अब स्टार्ट करते हैं टू से। स्टार्ट एट टू का मतलब है हमारा जो आवर हैंड है वो कहाँ पर है, अब ट्वेल्व पे ना होकर कहाँ है बेटा, टू पर है। और टू के बाद ये makes one upon two of a revolution, यहाँ से भी वो one upon two of a revolution move करता है। तो इसके लिए वन अपॉइंट टू के लिए आपको फिर से सिक्स नंबर्स काउंट करने हैं। तो टू को छोड़ देंगे, टू से काउंट नहीं करने हैं, आगे से करने हैं one two three four five six. यानी कि हमारा जो आवर हैंड है वो टू से कहाँ आ जाएगा, एट पर आ जाएगा। तो आपका आंसर क्या होगा, आपका आंसर होगा it will stop at eight. है ना कितना आसान, बहुत आसानी से आपके समझ में आ रहे होंगे। आगे देखिए बेटे, नेक्स्ट एक पार्ट और है हमारा। अब हमारा जो आवर हैंड है वो स्टार्ट्स होता है कहाँ से, फाइव से, और makes three upon four of a revolution. Five से स्टार्ट करना है और थ्री अपॉन फोर पार्ट चलना है। तो आप कैसे चलेंगे बेटे, पहले तो आप फाइव से स्टार्ट कर लीजिए। मान लो आवर हैंड हमारा फाइव पर है, ओके, और फाइव के बाद थ्री अपॉन फोर हमें मूव करेंगे। थ्री अपॉन फोर पार्ट के लिए आप कितने नंबर्स मूव करेंगे, नाइन नंबर्स। आगे से गिन लेंगे फाइव को छोड़ते हुए, one two three four five six seven eight nine, यानी कि हम कहाँ पर आ जाएंगे, जो आवर हैंड है हमारा कहाँ आ जाएगा, टू पर आ जाएगा। तो आप क्या लिखेंगे बेटा, इट विल स्टॉप एट कहाँ पर, टू पर। ओके, तो इस तरह से ये हमारा फाइनल हो जाता है आंसर, और हमें सभी आंसर्स इजीली मिल जाते हैं। अब इस क्लॉक पर बेस्ड हमारा एक और क्वेश्चन हमें मिलता है बेटा इस एक्सरसाइज में, उसको हम रीड करेंगे पहले। देखिएगा हमारा क्वेश्चन ये फाइव है बेटे। ओके, क्वेश्चन फाइव में हमारा है फाइंड द नंबर, उस नंबर को बताइए ऑफ राइट एंगल्स। अच्छा, राइट एंगल्स की हमें संख्या बतानी है बेटे। Turn through by the hour hand, जो घूमा जाता है आवर हैंड के द्वारा या फॉर्म किया जाता है, बनाया जाता है किसके द्वारा, आवर हैंड के द्वारा। Of a clock when it goes from, किसके, घड़ी के आवर हैंड के द्वारा जब ये चलना शुरू करती है किससे, three to six. Hour hand हमारा कहाँ है बेटा, आवर हैंड हमारा थ्री पर है, और ये थ्री से कहाँ जाता है, सिक्स के। तो हमारा ये बीच में एक एंगल फॉर्म होता है, यहाँ एक एंगल बन जाता है जिसको हम क्या कहेंगे, एल शेप में कहेंगे। तो हमारा कोई भी एंगल जो हमारा एल शेप में फॉर्म होता है, मैं आपको समझा रहा हूँ बेटे, एल शेप में कोई भी एंगल जो हमारा फॉर्म होगा उसे हम राइट एंगल कहते हैं। क्या कहते हैं, राइट एंगल। अब राइट एंगल कितने का होता है? ये हमेशा 90 डिग्री का होता है, इसका आप ध्यान रखें। कोई भी एंगल जो 90 डिग्री का है, कंप्लीट 90 डिग्री का, वो एल शेप में फॉर्म होगा और हमेशा उस, उस एंगल को हम राइट एंगल कहते हैं। तो इसी तरह से जब हम थ्री टू सिक्स देखते हैं या सिक्स टू थ्री देखते हैं तो जो एंगल फॉर्म होता है वो एल शेप में होता है और हमारा यहाँ कौन सा एंगल बन जाता है? Right angle, one right angle बन जाता है। मैंने यहाँ शॉर्टकट्स भी दे रखे हैं आपको बेटा। आप यदि थ्री नंबर्स के बीच में कोई भी एंगल हम रिकॉग्नाइज करते हैं, उसे पहचानते हैं, तो हमारा वन राइट एंगल, एक राइट एंगल फॉर्म होगा। सिक्स नंबर्स के बीच में हम देखेंगे, यहाँ से किसी भी नंबर्स में six numbers three to nine ले लेते हैं तो हमारे सिक्स नंबर्स काउंट होंगे और उनके लिए हमारे जो राइट एंगल्स फॉर्म होंगे वो टू राइट एंगल्स होंगे, दो राइट एंगल हम ऐड कर सकते हैं। नाइन नंबर्स के लिए हमारे कितने राइट एंगल्स फॉर्म होंगे बेटा? नाइन एंगल्स के लिए आपको थ्री राइट एंगल्स लेने होंगे। तो जैसा कि हम यहाँ देख रहे हैं थ्री टू सिक्स हमारे कितने नंबर्स फॉर्म होंगे बेटा? वन टू थ्री, तो थ्री नंबर्स के लिए आपके राइट एंगल कितने होंगे? वन राइट एंगल। बहुत आसान है बच्चों, ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, इसको आप समझ सकते हैं। टू से एट काउंट कर लेंगे अगर नंबर, तो टू से एट आपको क्या मिलता है? थ्री। मान लीजिए आवर हैंड हम हमारा कहाँ पर है, देखिएगा बच्चों टू पर है, आवर हैंड टू पर है और हम एट पर आना है तो one two three four five six, हम सिक्स नंबर्स मूव करते हैं और जब सिक्स नंबर मूव कर रहे हैं तो सिक्स नंबर्स के लिए हमारे कितने राइट एंगल्स हमें बनाने पड़ते हैं? टू राइट एंगल्स। तो इसलिए आप यहाँ क्या लिख सकते हैं, हम यहाँ लिखेंगे टू राइट एंगल्स काउंट होंगे। ठीक, नेक्स्ट देखते हैं फाइव टू इलेवन। अब हमारा आवर हैंड फाइव पर है, कहाँ पर है? फाइव पर। तो आवर हैंड हमने मान लो फाइव पर ले लिया और इलेवन तक काउंट करेंगे one two three four five six, तो फिर आपको सिक्स नंबर्स मिलते हैं। सिक्स नंबर्स मूव करते हैं तो आप कितने एंगल्स आपका बनते हैं? Right angles, two right angles. Six के लिए आपके दो राइट एंगल्स आपको ऐड करने हैं। टेन से वन देखते हैं तो टेन टू वन आपका क्या होगा, कितने नंबर्स बनते हैं? आवर हैंड हम टेन पे ले लेंगे और टेन पर लेंगे तो वन तक आप देखेंगे क्लॉकवाइज में वन टू थ्री, थ्री नंबर्स के लिए आप कितने राइट एंगल बन जाएंगे आपके? वन राइट एंगल। ओके, तो आप यहाँ को यहाँ क्या लिखेंगे? वन राइट एंगल। तो इस तरह आपका इस क्वेश्चन के आंसर सभी पूरे हो जाते हैं। प्यारे बच्चों, अब हम सॉल्व करते हैं question number three. Question number three हमारा है which direction will you face if you start facing. तो आप किस डायरेक्शन को फेस करेंगे यदि आप शुरुआत करते हैं। किससे शुरुआत करते हैं बेटा? ए पार्ट में है ईस्ट से। देखिएगा जब हम कभी खड़े होते हैं, whenever we stand we face any direction, हम किसी न किसी डायरेक्शन को फेस करते हैं बेटा। कैसे? मान लीजिए हम सुबह मॉर्निंग में खड़े हैं अपनी छत पर और हम सूरज देख रहे हैं सामने उगता हुआ, तो हमें क्या पता चलता है हम कौन सी डायरेक्शन फेस कर रहे हैं? आप जानते ही हैं कि the sun rises in the east, सूरज कहाँ निकलता है? पूरब साइड में। उस वक्त हम ईस्ट डायरेक्शन को फेस करते हैं, ठीक है। और हमारी बैक साइड में क्या होता है आप जानते होंगे, बैक साइड में आपकी कौन सी डायरेक्शन होती है? वेस्ट डायरेक्शन होती है, ओके। और आपके जो लेफ्ट हैंड है उस पर आपका नॉर्थ होता है और आपके ठीक राइट हैंड पर साउथ डायरेक्शन होती है। तो ये डायरेक्शन मैंने आपको कुछ बताए थे, कुछ इंडिकेशन जिसको हम आसानी से रिकॉग्नाइज कर सकते हैं। लेकिन हम बात कर रहे हैं क्वेश्चन की, तो क्वेश्चन में हमसे कहता है कि मान लीजिए हम ईस्ट की तरफ ही खड़े हैं, फेस कर रहे हैं ईस्ट डायरेक्शन को, ये है हमारा, और हमारी पोजीशन ये है, ये पॉइंट हमारा ईस्ट डायरेक्शन की ओर है, ओके। अब हम क्या करते हैं बच्चों, हम टर्न करते हैं क्लॉकवाइज, हमें घूमना है क्लॉकवाइज, और कितना घूमना है, make one upon two of a revolution, अपने पूरे चक्कर का वन अपॉन टू यानी कि हाफ हमें मूव करना है क्लॉकवाइज में। तो मैंने आपको बताया कि क्लॉकवाइज आपकी डायरेक्शन कौन सी होगी, इस तरह से। तो ऐसे ही हम यहाँ मूव करेंगे नीचे की ओर, तो बेटा आप क्या करेंगे, हाफ के लिए आप क्या करते हैं, मैंने अभी आपको बताया था, हाफ के लिए आपको दो राइट एंगल्स मूव करना है, वन यहाँ हो जाएगा और एक और करना है, ठीक है नहीं। हाफ के लिए वन अपॉइंट टू के लिए आपको कितने राइट एंगल मूव, हमें क्लॉकवाइज चलना है, दो बार। तो आप देखिएगा एक बार ऐसे आएंगे, ईस्ट में है, सॉरी हम कहाँ पर हैं, नॉर्थ से नहीं, स्टार्ट हम कहाँ से करेंगे बेटे, इसे हटा देते हैं हम, हम ईस्ट को फेस कर रहे हैं तो एक बार मूव हमने यहाँ वन टाइम कर लिया और फिर एक बार मूव और करेंगे तो ये सेकंड टाइम हो जाएगा। तो इस तरह से हमारा ये कौन सा फॉर्म बन जाता है, एंगल, स्ट्रेट एंगल। लेकिन हमारी डायरेक्शन क्या हो गई, अब डायरेक्शन हमारी हो गई ईस्ट से वेस्ट, कौन सी होगी, वेस्ट। तो हम यहाँ पर आंसर में क्या लिखेंगे, वेस्ट डायरेक्शन, ठीक है नहीं। आप इसको प्रैक्टिकली भी कर सकते हैं, अपने छत पर खड़े होकर प्रैक्टिकली करके देखिएगा, आपको एक्सपीरियंस हो जाएगा, पता लगेगा। नेक्स्ट कुछ पार्ट में हम देखेंगे बेटे west and makes three upon four of a revolution. तो यहाँ पर आप देखेंगे अब आप फेस कर रहे हैं वेस्ट डायरेक्शन। मान लीजिए हम यहाँ पर ना होकर हमारा जो फेस है वो वेस्ट डायरेक्शन में है, ओके, इस डायरेक्शन में। अब आप देखिएगा बेटा, हमें थ्री अपॉन फोर टर्न करना है, यानी कि कंप्लीट रिवोल्यूशन का हमें थ्री अपॉन फोर क्या करना है, टर्न करना है। और मैंने आपको अभी बताया था कि थ्री अपॉन फोर पार्ट में हमारे कितने राइट एंगल्स बन सकते हैं, थ्री। ओके, तो आप क्या करेंगे, देखिएगा वेस्ट से हम इसे मूव कर सकते हैं बेटे, यहाँ समझ सकते हैं और क्लियरली यहाँ से वन टाइम मूव करेंगे, नॉर्थ पे आ जाएंगे क्लॉकवाइज घूमकर, और फिर एक बार और राइट एंगल हमने बनाया तो ईस्ट में आ गए। सेकंड टाइम पर कहाँ आ गए, ईस्ट में। और ईस्ट से हमें थ्री अपॉइंट फोर बनाने के लिए एक बार और राइट एंगल हमें मूव करना है, तो हमारी डायरेक्शन क्या हो गई बेटे, साउथ। ओके, वेस्ट से पहले north one right angle and north से ईस्ट सेकंड राइट एंगल और ईस्ट से साउथ थर्ड राइट एंगल, तब जाकर आपका थ्री अपॉइंट फोर पूरा होता है। तो आपकी डायरेक्शन क्या हो गई अब, अब आपकी डायरेक्शन वेस्ट से चेंज होकर साउथ हो जाती है, यानी कि अब आप कौन सी डायरेक्शन से फेस कर रहे हैं, साउथ। ओके, तो इस तरह से हमें ये सॉल्यूशन यहाँ मिल जाते हैं। प्यारे बच्चों, अब मैं इसी क्वेश्चन का एक सी पार्ट आपको समझाऊंगा। देखिएगा सी पार्ट हमारा है, हम कौन सी डायरेक्शन फेस कर रहे हैं बेटा, साउथ। अब साउथ डायरेक्शन में मान लो हमारी पोजीशन ये है, इस तरह से हम यहाँ पर फेस किए हुए हैं साउथ डायरेक्शन में, और साउथ डायरेक्शन में होने के बाद हम बनाते हैं मेक वन फुल रिवॉल्यूशन, हम पूरा एक चक्कर लगाते हैं, राउंड कंप्लीट सर्किल बनाते हैं क्लॉकवाइज। इसका आप ध्यान रखना। तो क्लॉकवाइज जब आप चलेंगे, देखिएगा यहाँ से आप कहाँ जाएंगे, वन राइट एंगल चलेंगे, ठीक, फिर आपको एक बार और राइट एंगल चलना है, नॉर्थ डायरेक्शन पे आ गए, पहले हम वेस्ट में आए थे, अब नॉर्थ पे आ गए, और नॉर्थ से फिर लौट कर हम ईस्ट में आएंगे क्योंकि हमें कंप्लीट करना है बेटा, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ आए और फिर यहाँ से नॉर्थ में, नॉर्थ से ईस्ट हमारा एक थर्ड राइट एंगल और चले, और थर्ड से हम कहाँ आएंगे, एक बार और टर्न करेंगे, साउथ में ही आ जाएंगे। यानी कि हम साउथ में स्टार्ट कहाँ से किया था, साउथ डायरेक्शन से, और टर्न करते हुए हम फिर लौट कर कहाँ गए, कंप्लीट एक रिवॉल्यूशन करते हुए सेम साउथ डायरेक्शन में आ जाते हैं। तो इस तरह से हमारे फोर राइट एंगल्स हम मूव करते हैं और आंसर में हम क्या लिख सकते हैं, we will face, we shall face south once again या साउथ डायरेक्शन वंस अगेन।
तो बेटे इस तरह से हमारे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे मैंने आपके सामने अभी सॉल्व किए हैं। आशा करूंगा आपने बहुत अच्छे से समझे होंगे और वीडियो को फिर से रिव्यू करते हुए क्वेश्चंस को रिवाइज़ करें, ठीक से समझें। PDF से इनके आंसर्स मैं आप तक भेज रहा हूँ, आप उन्हें अपनी फेयर बुक, नोटबुक में नो-, अ, लिख सकते हैं, उन्हें समझ सकते हैं। मिलेंगे नई वीडियो में नई एक्सरसाइज के साथ, नए चैप्टर के साथ। तब तक के लिए wish you all the best, have a nice day, thank you very much.